नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बेहतर होंगे। SRS Classes के इस करंट अफेयर्स की बुक के सेशन में आपका स्वागत है। मैं मृत्युंजय कुमार आप सबका स्वागत करता हूं और साथ में इस शानदार बुक की पहली सीरीज की शुरुआत हम लोग आज कर रहे हैं। इस सीरीज की पहली जो लाइन है, जो पहला चैप्टर है, उसका है, उसका नाम है पैरा ओलंपिक। प्यारे भाइयों, आप जानते हैं कि आपके एग्जाम में पैरा ओलंपिक से 110% प्रश्न आना ही आना है। तो चलिए हम लोग समय को न जाया करते हुए शुरुआत करते हैं। इस शुरुआत करने से पहले मैं आपको इस किताब के बारे में थोड़ी सी बात कर लेता हूं। ये किताब आपके बाजार में उपलब्ध होगा, SRS Classes करंट अफेयर्स। इस किताब को हम लोगों ने SDM Rahul Sinha सर के निर्देशन में तैयार किया गया है और इसमें मुख्य तौर पर वो सारे करंट अफेयर डाले गए हैं जो खास तौर पर आपके एग्जाम में आने की पूरी चांसेज है। सिक्सटी नाइन्थ bpsc के पैटर्न को देखते हुए हम लोगों ने प्रयास किया है कि वो सारे करंट अफेयर डाले जाएं जहां से सिक्सटी नाइन्थ bpsc ने करंट क्वेश्चन पूछा था। चलिए तो हम चलते हैं समय को ना जाया करते हुए इसी किताब के पहले चैप्टर की तरफ। इस किताब का जो पहला चैप्टर है हम उसके, उसकी चर्चा करेंगे और उसको पढ़ाएंगे। पहले ही बता दूं कि ये सेशन अच्छा लगेगा तो मैं इस किताब के मुख्य मुख्य चैप्टरों को लेकर जरूर आपके समक्ष आऊंगा और आपको इस सेशन की तरफ पढ़ा दूंगा। चलिए, इस किताब का पहला चैप्टर ये रहा, आपके स्क्रीन बोर्ड पे दिख रहा होगा। पहला है पैरा, पैरा ओलंपिक। पैरा ओलंपिक इस किताब का पहला चैप्टर है जो बहुत ही आपके एग्जाम के माध्यम से महत्वपूर्ण है। तो कैसे इसको पढ़ना है और किस तरीके से हमें मेन मेजर मेजर फैक्ट्स को कलेक्ट करना है कम समय में, इसको देखेंगे और इसको समझेंगे। आइए तो बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको शायद आसानी होगी। जिनके पास किताब होगा वो लोग बुक को लेकर ही बैठ जाएं, बेहतर होगा। देखिए मेजर फैक्ट सबसे पहले हम पैरा ओलंपिक से शुरुआत करते हैं, जहां जहां से प्रश्न पूछने की उम्मीदें हैं, जहां जहां से प्रश्न पूछा जा सकता है। और बड़ा कर लें, शायद आपको और स्पष्ट दिखेगा। पहला लाइन देखिएगा, 28 अगस्त से 8 सितंबर 2024 के मध्य पेरिस में 17वें पैरा ओलंपिक खेल का आयोजन किया गया है। देखिए पहले लाइन में ही तीन फैक्ट्स जो सबसे इंपॉर्टेंट है, एक तो डेट 28 अगस्त से लेकर 8 सितंबर तक कहां पे हुआ है, पेरिस में पहला। तीसरा जो है वो क्या, सत्रहवां, यानी सत्रहवां पैरा ओलंपिक खेल है। पैरा ओलंपिक सीरीज कौन सी है प्यारे भाइयों, तो सत्रहवां है। कब से हुआ है, 18 अगस्त से लेकर 8 सितंबर तक, और कहां पे आयोजन हुआ है, तो पेरिस में। ये तीनों फैक्ट्स आपके एग्जाम के माध्यम से महत्वपूर्ण होंगे जो इस किताब के पहले चैप्टर के पहले लाइन में ही है। आगे देखेंगे पैरा ओलंपिक कौन सा खेल है। अब इसके बैकग्राउंड को हम लोग जानने का प्रयास कर रहे हैं क्योंकि आजकल का ट्रेंड देखा गया है कि bpsc बैकग्राउंड से भी क्वेश्चन उठाता है।
तो पैरा ओलंपिक इसके लिए प्यारे भाइयों तो विकलांग एथलीटों के लिए सबसे बड़ा खेल है, दुनिया का सबसे बड़ा खेल है, अंतर्राष्ट्रीय आयोजन करता है। ये इसकी चर्चा हमने सेकंड लाइन में किया हुआ है। आगे, अब ये कब आयोजित होता है तो ओलंपिक खेलों के तुरंत बाद पैरालंपिक को आयोजित किया जाता है। हमने यह भी यहाँ मेंशन कर दिया है ताकि यदि एग्जाम एग्जामिनर आपसे किसी भी तरह का घुमाकर प्रश्न पूछे तो आपसे गलत ना हो। विकलांग एथलीटों के लिए ओलंपिक शैली की खेल पहली बार कहां हुआ था तो रोम में हुआ था 1960 में। यानी पैरालंपिक की सबसे पहले शुरुआत कहां हुई थी? रोम में 1960 में। इसकी भी चर्चा हमने तीसरे लाइन में कर ही दिया है। आगे देखेंगे, इसकी देखरेख कौन करता है, इसको मैनेज कौन करता है तो पैरा ओलंपिक समिति। इसको मैनेज कौन करता है प्यारे भाइयों? पैरा ओलंपिक समिति। इसकी भी चर्चा हमने यहां कर दिया है, है ना। आगे 2001 को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति में यह बात की चर्चा की गई कि एक बोली एक शहर के लिए सभी देशों के बीच और सभी सदस्यों के बीच सहमति बनी थी। हो सकता है कि आपसे बैकग्राउंड में जाकर क्वेश्चन पूछ ले और ये बीपीएससी आजकल यूपीएससी के पैटर्न पर बढ़कर पूछ भी रहा है, इसलिए हमने पूरा उस पैरालंपिक के बैकग्राउंड को चर्चा किया है। फिर उस खेल में सम्मिलित होने वाले खिलाड़ी भारत के और उसके अलावा first second third fourth toppers की भी चर्चा इस पूरे किताब के पहले पेज में ही की गई है। देखिए हम इसकी चर्चा आपको करते हुए जितने लाइन मैंने हाईलाइट की है, मे भी आपके एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछने को मिल सकता है, देखने को मिल सकता है। ठीक है, आइए अब हम आगे के लाइन को देख लेते हैं। चलिए आगे जो महत्वपूर्ण तथ्य है, पेरिस पैरा ओलंपिक खेल 2024 में लगभग 4000 यानी कितने खिलाड़ी सम्मिलित हुए थे इसकी चर्चा की जा रही है। 4400 खिलाड़ी इसमें सम्मिलित हुए थे जो यहां लिखा हुआ है। आगे 22 खेल और पाँच सौ उनचास पदक स्पर्धा भी सम्मिलित हुए थे, यानी कितने लोग सम्मिलित हुए थे? 4400 खिलाड़ी। 22 खेल है इस पैरा ओलंपिक खेल में, ध्यान रखिएगा। ये सभी खिलाड़ी कौन है? वो लोग हैं जो विकलांग हैं, लेकिन फिर भी विकलांग तो मन से व्यक्ति होता है। ये पैरालंपिक खेल देश दुनिया में ये दिखाता है कि मन से विकलांग होते हैं, तन से विकलांग तो नहीं हुआ जाता है, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं, आदर्श पैरालंपिक कहां से शुभंकर पैरालंपिक फ्रिजेस फ्रिजियन टोपी से प्रेरित है। ये कहां से कहां से प्रेरित है प्यारे भाई? फ्रिजियन टोपी से ये प्रेरित है पैरालंपिक। ठीक है, बेसिकली यह स्वतंत्रता और आजादी का प्रतीक है। ये पेरिस स्वतंत्रता, ये जो फ्रिजियन टोपी है वो किस चीज का प्रतीक है और कैसे इंस्पायर होकर इस पैरा ओलंपिक खेलों की शुरुआत की गई, इसकी चर्चा की गई है। फ्रिजियन टोपी होता है, उसी से इंस्पायर्ड होकर पैरा ओलंपिक की शुरुआत की गई है। ध्यान रखिए, इसका आजादी का प्रतीक होता है, इसका मतलब इसका आदर्श वाक्य यानी थीम भी कह सकते हैं। इसका थीम है गेम्स वाइड ओपन। थीम से भी हमेशा प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए इस किताब के पहले चैप्टर में ही पैरालंपिक के थीम की भी चर्चा कर दी गई है। उद्घाटन समारोह की चर्चा भी कुछ देर पहले किए थे, लेकिन स्टेडियम वहां नहीं मेंशन था, लेकिन यहाँ पे प्लेस डेला कॉनकॉर्ड स्टेडियम में इसका उद्घाटन हुआ था। ध्यान रखिएगा, उद्घाटन और समापन इन दोनों से प्रश्न देखा गया है कि हमेशा आता है। उद्घाटन को याद कर लीजिएगा, कौन से स्टेडियम में हुआ है, तो पेरिस डेला कॉनकॉर्ड में। और इसकी उद्घाटन समारोह किया किसने है उद्घाटन, तो याद कर लेंगे इमैनुअल मैक्रोन। आपको याद होगा ये कौन है, बता देंगे इमैनुअल मैक्रोन कौन है, सबको पता है इमैनुअल मैक्रोन राष्ट्राध्यक्ष हैं या राष्ट्रपति हैं फ्रांस के। ठीक है, आगे देखते हैं समापन, यानी इसकी समापन कब हुई थी? 8 सितंबर को समापन हुआ है। इसकी चर्चा तो खैर पहले भी किया जा चुका है, लेकिन स्टेडियम कौन सा है इस बात को ध्यान रखेंगे। स्टेट डी फ्रांस, कौन सा स्टेडियम है प्यारे भाई? स्टेट डी फ्रांस स्टेडियम है जिसकी चर्चा की गई है आपके इस चैप्टर में। आगे देखते हैं इसके अध्यक्ष कौन है? अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति जिसको मैनेज करती है। पैरा ओलंपिक को कौन? यही अंतर्राष्ट्रीय पैरा ओलंपिक समिति मैनेज करती है। इसके अध्यक्ष का नाम क्या है? तो याद कर लेंगे, थॉमस बॉक। आपने देखा कि मात्र एक ही चैप्टर में हमने पूरा डिटेल्स हिस्ट्री के साथ करंट को भी ऐड कर दिया, यानी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के साथ पूरा करंट को बता दिया है। आइए आगे के पॉइंट्स को हम लोग देख लेते हैं। आगे के पॉइंट्स को हम लोग देख लेते हैं। पैरा ओलंपिक पदक में पदक तालिका, किसने कितना पदक जीता है ध्यान रखेंगे। इसमें भारत 18वां स्थान है इसका, और पदक कितना जीता है तो 29 पदक जीता है। कितना प्यारे भाई? 29 पदक जीता है। स्वर्ण 7, रजत 9, कांस्य 13, इन तीनों को जोड़ लेंगे तो कितने हो जाएंगे? 29 पदक। अभी तक सबसे शानदार प्रदर्शन भारत ने किया है और 29 पदक जीता है पैरा ओलंपिक में, और पूरे दुनिया में 17वां रैंक पर है। देखिएगा बेसिकली एग्जाम में भारत के साथ साथ फर्स्ट सेकंड थर्ड टॉपर का भी प्रश्न पूछा जा सकता है। हम लोगों ने प्रयास किया है कि इन तीनों टॉपरों के बारे में भी, चारों टॉपर के बारे में चर्चा कर दें। तो पैरा ओलंपिक में सबसे टॉप रैंक पर रहने वाला चीन कितने पदक को जीता है? तो 217 पदक को जीता है चीन। स्वर्ण पदक चौरानवे, चौहत्तर और रजत और उनचास कांस्य के साथ ये दुनिया में टॉप वन रैंक पर 217 पदकों के साथ नंबर वन पर रहा है। अगला ब्रिटेन है, यानी सेकंड ब्रिटेन है, थर्ड अमेरिका है और चौथा नीदरलैंड है। इन चारों से प्रश्न भी आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। इसलिए हमने पदकों की संख्या के साथ इस तालिका में पूरा डिटेल सजा दिया है। आइए अब आगे देखते हैं। अब भारत पे हम लोग फोकस करेंगे कि भारत के कौन-कौन लोग थे और भारत में क्या-क्या पदक जीता है। पैरा ओलंपिक में भारत का प्रदर्शन यदि आप देखेंगे तो प्यारे भाइयों, भारत ने पेरिस ओलंपिक 2024 में अपना अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया है। यानी अभी तक भारत ने पैरा ओलंपिक में जो सबसे बेहतर प्रदर्शन अपने इतिहास में किया है वो अभी किया है, यानी इसी साल 2024 में किया है। चलिए, भारत ने इस साल कितने पदक जीते हैं? तो 29 पदक जीते हैं, जिसमें 7 स्वर्ण, 9 रजत और 13 कांस्य पदक है, जिसकी चर्चा हमने तालिका में भी किया था, यानी ये ठीक है। प्रतिनिधि मंडल कितना था? तो चौरासी पैरा एथलीटों, कितने लोग थे? चौरासी पैरा एथलीटों के प्रतिनिधि मंडल भेजा गया था, जो 12 स्पर्धाओं में भाग लिया था, यानी 12 स्पर्धाओं में भाग लेने वाले चौरासी लोग भारत से गए हुए थे। भारत ने प्रतियोगिता के इतिहास में 50 पदकों का आंकड़ा भी पार कर लिया है। इस बार भारत ने प्रतियोगिता के इतिहास में 50 पदकों का आंकड़ा पार, पार किया है। भारत ने उन्नीस सौ अड़सठ, जो कब हुआ था? तेल अवीव इजराइल में उन्नीस सौ अड़सठ का जो पहला ओलंपिक शायद तेल अवीव इजराइल में अपने पैरा ओलंपिक पर्दापण से लेकर 2016 तक कुल 12 पदक जीते, जिसमें 2016 के रियो खेलों में जीते गए 4 पदक शामिल हैं। ध्यान रखिएगा 12 पदक 2016 तक ही जीते थे और हम लोग 29 पदक एक बार में पहुंच चुके हैं, यानी best performance in the year for the para Olympic टू भारत, याद कर लीजिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जबकि अगले दो संस्करण यानी 2021 और 2024 की चर्चा करें तो 2021 और 2024 इन दोनों में भारत के प्रदर्शन में काफी सुधार हुआ है, जिसमें 48 पदक शामिल है, है ना। और कुल पदकों की संख्या कितनी है तो प्यारे दोस्त 60 हो गई है। अब हमारे पास 60 पदक है, यानी हमने अर्धशतक का पैरा ओलंपिक में आंकड़ा पार कर लिया है, 50 से ज्यादा बढ़कर 60 आ चुके हैं। 29 पदक अभी तक जो हम जीते थे कितने थे, बहुत पीछे थे, 50 भी नहीं हो पाए थे। अब हम 50 प्लस यानी कितने हो चुके हैं, 60 पदकों के साथ पैरा ओलंपिक में भारत ने इस साल बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। लगभग जो मेजर मेजर फैक्ट्स थे हम सबने इस, आ, वो सारे डिटेल इसमें आपको मिल गए होंगे। आगे आइए, आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कहाँ ये एक साइड था इस किताब के। इस किताब को यदि हम चर्चा करते हैं तो इस किताब का एक ये साइड हमने पढ़ लिया है, ये साइड पढ़ लिया। दूसरा ये रहा दूसरा साइड। प्यारे भाइयों दूसरा साइड में हमने जो टॉप करने वाले टॉपर्स हैं उनके नाम लिखे हैं। इसमें पहला रैंक ध्यान रखिएगा, पहला अवनी लेखरा का नाम है। औना ले, अवनी लेखरा को यदि आप जानते होंगे तो एक खेल नहीं बल्कि कई खेल में, कई शूटिंग के मामलों में ये नंबर वन रैंक लेकर आ चुकी हैं और भारत का नाम एक बार नहीं बल्कि कई बार रोशन कर चुकी हैं। तो अवनी लेखरा फर्स्ट, सेकंड पे मोना अग्रवाल जो 10 मीटर राइफल में है, ध्यान रखिएगा 10 मीटर राइफल में है। और इसी के साथ प्यारे भाइयों, इसी के साथ आ जाइए, थोड़ा सा हम लोग पूरा डिटेल इसको कर ही लेते हैं। वन फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड, इन तीनों से प्रश्न पूछने की प्रोबेबिलिटी अधिक होती है। अवनी लेखरा महिलाओं की 10 metre air rifle standing S one shooting में स्वर्ण पदक गोल्ड जीत कर आई हैं। मोना अग्रवाल महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्टैंडिंग में कांस्य जीत कर आई हैं। और प्रीति पाल, अब सौ शॉक्ड हो जाएँगे देखकर, तीनों लड़कियाँ आई हैं। प्रीति पाल महिलाओं की 100 मीटर टी थर्टी फाइव में कांस्य पदक जीत कर आई हैं। बहुत ही खुशी की बात है, वुमेन एम्पावरमेंट वाला साल और लड़कियों ने लगातार पैरालंपिक में तीस तीनों पदक अपने हाथ में, तीनों रैंक अपने हाथ में लिया हुआ है। खैर आइए आगे, तमाम मेजर मेजर फैक्ट्स जो हैं वो आपकी चर्चा किया हुआ है इसमें, लेकिन हम एक एक करके उनतीस पदक हमारे पास जो हैं उन उनतीसों को एक बार आप याद कर लेंगे, देख लेंगे तो आपके लिए बड़ा ही फायदा होगा। उनतीस पदक जो है इन सबको देख लीजिएगा, उसके बाद मेजर पॉइंट्स पे आते हैं जो आपको जरूरी है, नोट करके नीचे दिया हुआ है इस पेज में आपने देखा होगा, जो सबसे महत्वपूर्ण है। भाला फेंक स्वर्ण में भारत के नवदीप सिंह, भाला फेंक के लिए एक बहुत ही मशहूर और बहुत ही हीरो है, नायक है, नीरज जानते होंगे नीरज सर उन वो। और उसके बाद ये पैरा ओलंपिक में भारत के नवदीप सिंह भी बहुत ही बड़े हीरो हो गए हैं आजकल, सभी इंटरव्यूओं में आप देख लिए होंगे। सोच छोटी होती है, व्यक्ति छोटा नहीं होता है, ये समझ लीजिएगा। नवदीप सिंह को पुरुषों की भाला फेंक एफ फोर्टी वन स्पर्धा के फाइनल में स्वर्ण पदक जीता है, यानी गोल्ड जीता है, क्योंकि ईरान के बेद सयाह शादेक को अयोग्य घोषित कर दिया गया है, जो पहले रजत पदक विजेता थे। यह पुरुषों की भाला फेंक में एफ वन श्रेणी में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीत है। पैरा ओलंपिक में भारत का पहला स्वर्ण पदक जीत जो नवदीप भाई ने, नवदीप सिंह ने जीता है वो है, ध्यान रखिएगा। आगे अगला एफ वन छोटी श्रेणी कद वाले एथलीटों के लिए एक प्रतिस्पर्धा और प्रतिस्पर्धा वर्ग हैं, यानी छोटे कद के लोग भी बड़े बड़े कार्य को कर सकते हैं। इसकी चर्चा, यानी इसके लिए क्या हो चुका है, इंस्पिरेशन बन चुके हैं सभी खिलाड़ियों के लिए या तमाम काम करने वाले लोगों के लिए। ये रहा SRS Classes के पहले चैप्टर पैरा ओलंपिक का लगभग डिटेल ऑपरेशन हमने कर दिया है, मेजर मेजर फैक्ट्स की चर्चा हमने कर दिया है। आप बताएँगे आपको यह सेशन कैसा लगा। यदि यह सेशन बेहतर लगा तो आप जरूर चर्चा बताइएगा। कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, शानदार कमेंट बॉक्स में अपने स्नेह भरा कमेंट जरूर दीजिएगा। यदि बेहतर लगेगा तो हम इस सेशन को जरूर कंटिन्यू करेंगे और SRS Classes करंट अफेयर्स के जितने मेजर मेजर पॉइंट्स है, मेजर मेजर टॉपिक है, मेजर मेजर चैप्टर है, उन सबको हम लोग कलेक्ट कर लेंगे। ध्यान रखिएगा, पैरा ओलंपिक के बाद हम ओलंपिक की चर्चा करेंगे। यदि आपका कमेंट, आपका लाइक और आपका स्नेह भरा समर्थन रहा तो धन्यवाद। यदि आपने किताब नहीं लिया है तो अपने बाजार से ये किताब जरूर ले लीजिएगा सत्रहवीं bpsc के लिए। फिर मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, करंट अफेयर्स के सेशन में। के आपका सुनने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं इस करंट अफेयर के दूसरे सेशन में।